Hello friends, welcome to my channel, welcome to Finacle 10 tutorial. दोस्तों, हम लोग जो Fixed deposit करते हैं, कभी कभार क्या होता है, कस्टमर डिमांड करता है कि autoclosure करना है, मतलब मैच्योरिटी पीरियड में ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा और कस्टमर के रिस्पेक्टिव जो अकाउंट नंबर दिया हुआ है उस अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल्स आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, kindly subscribe my channel immediately. तो आफ्टर सक्सेसफुल लॉगिन पहले आपको टाइप करना पड़ेगा H A C M T D. H A C M T D type करने के बाद देखिए यहाँ पे पेज ओपन हो गया है, account maintenance term deposits, functions है, अकाउंट नंबर है। तो फंक्शंस में आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, बहुत सारा ऑप्शंस है, ऐड, मॉडिफाई, कैंसिल करके बहुत सारा ऑप्शंस है। आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा एम, एम फॉर मॉडिफाई, और अकाउंट आईडी के जगह में आपको देना पड़ेगा Fixed डिपॉजिट्स का अकाउंट नंबर। तो मैंने यहाँ पे अकाउंट नंबर दे दिया, गो बटन को क्लिक कर दिया। गो बटन क्लिक करने के बाद एक पेज यहाँ पे ओपन होगा और बाय डिफॉल्ट देख सकते हैं यहाँ पे जो टैब एक्टिवेट है that is the general tab, ठीक है। तो मुझे कहाँ जाना है, मुझे जाना है रिन्यूअल एंड क्लोजर टैब में, ठीक है। मुझे वहाँ पे जाना है। मैंने यहाँ पे देख सकते हैं कि, अ, ऑलरेडी मैं रिन्यूअल क्लोजर टैब में गया। यहाँ पे देखिए रिन्यूअल पीरियड 12 मंथ है, ऑटो रिन्यूअल अनलिमिटेड है और यहाँ पे autoclosure देखिए नो किया हुआ है, तो इसको येस करना पड़ेगा। जैसे ही आप इसको येस करेंगे, देखिए एक एरर मैसेज यहाँ पे आपको दिखाएगा, the autoclosure options can not be Y when the auto renewal option is L और यू। तो ऑटो रिन्यू जो ऑप्शंस है उसको हटाना पड़ेगा। तो अनलिमिटेड के जगह में आपको क्या सिलेक्ट करना पड़ेगा, जहाँ पे अनलिमिटेड है वहाँ पे आपको वो जो रेडियो बटन है उसको हटा के आपको क्या करना पड़ेगा, नो करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक बार आपने नो कर दिया, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद रेस्पेक्टिव जो अकाउंट नंबर आपको देना है, जिस अकाउंट में मैच्योरिटी पीरियड में क्रेडिट होगा उसके लिए आपको जाना पड़ेगा स्कीम टैब में। स्कीम टैब में जाने के बाद देखिए यहाँ पे एक है रीपे अकाउंट आईडी। तो रीपे अकाउंट आईडी में आपको सेविंग्स अकाउंट का नंबर देना है जिस अकाउंट में क्रेडिट होगा आफ्टर मैच्योरिटी पीरियड। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं मैच्योरिटी पीरियड है 12/4/2025, तो 12/4/2025 को क्या होगा, ऑटोमेटिक उस अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। So friends, hope you understand how to do autoclosure. Hope you like the video friends, and if you like the video then don't forget to subscribe my channel, like, share and comment. Thank you.